मुझे आपा याद आती है तो मेरी आखों के आगे एक छोटा सा बिलोरी दिया आ जाता है जो मद्धम लौसे जल रहा हूँ मुझे याद है एक राज जब हम सब चुपचा बावर्चे खाने में बैठे थे मैं आपा और अमी जान तो छोटा बद्धो भागता वा आया उन दिनों बद्धो यही छे साथ साल कर रहा होगा कहने लगा अमी जान मैं भी बाह करूँगा ओ अभी से अम्मा ने मुस्कुराते हुए कहा फिर कहने लगी अच्छा बद्धो तुम्हारा बया आपा से कर दें बद्धो ने सर हिलाते हुए कहा अम्मा कहने लगी क्यूं आपा को क्या है हम तो चाजोबाजी से बाह करेंगे बद्धो ने आखे चमकाते हुए कहा अम्मा ने आपा की तरफ मुस्कराते वे देखा और कहने लगी क्यूं देखो तो आपा कैसी अच्छी है मैं बताओं कैसी है वो चिलाया बद्दुन ने आके उठा के चारो तरफ देखा जैसे कुछ ढून रहा हूँ फिर उसकी निगा चूले पर आकर रुकी चूले पर उपले का एक जला हुआ टुकडा पड़ा था बद्दुन ने उसकी तरफ इशारा किया और बोला ऐसी और फिर बिजली के रोशन बल्ब की तरफ उंगली उठा कर चेखने लगा और च्छाजो बाजी ऐसी इस बात पर हम सब देर तक हंसते रहे इतने में तसद्दुक भाई आ गए अम्मा कहने लगी तसद्दुक बद्दो से पूछना तो आपा कैसी है आपा ने तसद्दुक भाई को आते वे देखा तो मूँ मोड कर यूँ बैट गई जैसे हंडिया पकाने में मुनहमिक हो हाँ तो कैसी है आपा बद्दो वो बोले बताओं बद्दो चिलाया और उसने उपले का टुकड़ा उठाने के लिए हाथ बढ़ाया गालबन वो उसे हाथ में लेके हमें दिखाना चाहता था मगर आपा ने जट उसका हाथ पकर लिया और उंगली हिलाते वे बोली बद्दो रोने लगा तो अम्मा कहने लगी पगले इसे हाथ में नहीं उठाते इसमें चिंगारी है वो तो जला वाए अम्मा बद्दो ने बिसूरते वे कहा अम्मा बोली मेरे लाल तुम्हें नहीं मालूम इसके अंदर तो आग है उपर से नहीं दिखाई देती बद्दो ने भूले पन से पूछा क्यों आपा इसमें आग है उस वक्त आपा के मूँ पर हलकी सी सुर्ख ही दोड़ गई मैं क्या जाना वो भर आई वी आवाज में बोली और फूपनी उठाकर जलती वी आग में बेमस्रफ फूखे मारने लगी अब मैं समझती हूँ के आपा दिल की गहराईयों में जीती थी और वो गहराईयों इतनी अमीख थी के बात उभरती भी तो निकलना सकती उस रोज वद्दो ने कैसे पते की बात कही थी अगर मैं कहा करती थी के आप आप तुम तो बस बैठी रहती हो और वो मुस्कुरा कर कहती के पंगली और अपने कामों में लग जाती वैसे तो वो सारा दिन काम में लगे रहती थी हर कोई उसे किसी ना किसी काम को कह देता और एक ही वक्त में उसे कई काम करने पड़ते उदर बद्दो चीखता आपा मेरा दलिया उदर अबबा घूरते सजादा मेरी चाय क्यों नहीं बनी अभी तक बीच में अम्मा बोल उटती अरे बिटिया दो भी कब से बाहर आए खड़ाए और आपा चुप चाप सारे कामों से निपट लेती थी ये तो मैं खूब जानती हूँ मगर इसके बावजूद जाने क्योंसे काम करते हुए देखकर ये महसूस नहीं हुता था कि वो काम कर रहे है या वो इतना काम कर रहे है मुझे तब यहीं मालू होता कि वो बैठी ही रहती है और इधर से उधर गर्दन मौडने में बहु उसे उतनी ही देर लगती है और चलती है तो चलती भी मालुूमी नहीं होती इसके इलावा मैंने आपा को कभी कहका मारकर हंसते हुए नहीं सुना था ज़ादा सब ज़्यादा वो मूस्कुरा दिया करती और बस खल्बता वो मुस्कुराया अक्सर करती जब वो मुस्कुराती तो उसके होंट खेल जाते और आँखे भीग जाती हम्, मैं तो समझती थी कि आपा चिपकी ही बैठी रहती है जरा नहीं हिलती और बिन चले लुड़कर यहां से वहां चली जाती है जैसे उसी किसी ने धकेल दिया हो इसके बरक्स साहरा कैसे मज़े से चलती थी जैसे दादरे की ताल पर नाच रही हो और अपनी खालाजाद बेहन साजो बाजी को चलते देखकर तो मैं कभी न उकताती जी चाहता था के बाजी हमेशा मेरे पास रहे और चलती चलती इसी तरह गर्दन मुड़कर पंचम तान में कहे हैं जी क्यों जी और उसकी काली-काली आँखों के गोशियों मुसकराने लगी बाजी की बाद काद मुझे क्यानी प्यानी थी साहरा और सुरया हमारे परोस में रहती थी, दिन भर उनका मकान उनके कहकों से गुशता रहता, जैसे मंदिर में घंटियां बज रही हो, बस मेरा जी चाहता था, कि उन्हीं के घर जा रहूं, हमारे गर में रखा ही क्या था, एक बैट रहने वाली आपा, एक ये करो वो करो व लेते वे सुना, सच तो ये मुझे बहुत घुसा आया, अबा कहने लगे, सज्जादा की मा, मालूम होता है साहरा की घर में बहुत बरतन है, क्यों? अमा पूछने लगी, कहने लगे, बस, तमाम दिन बरतन ही बच्टे रहते हैं, या कहकहे लगते रहते हैं, जैसे मेला बोली, मुझे क्या मालूम, आप तो बस लोगों के घरों की तरफ कान लगाए बैठे रहते हैं, अबा कहने लगे, ओफो मेरा तो ये मतलब है, कि जहां लड़की जवान हुई, बरतन बजने लगे, बाजार के उस मोर्तक लोगों को खबर हो जाती है, कि फलां घर में जाता था कि बावरची खाने में बैठी वी आपपा के जाके मूँ चुराओं, अबा जानते ही क्या है, बस हुक्का लिया और गुड़गुड कर लिया, या जादा से जादा किताब खोल कर बैठ कर और गिटमिट-गिटमिट करने लगे, जैसे कोई भट्यारी मकई के दान भी करते हैं, जाने वो कौन सा शेर था? हाँ, चुप-चुप से वो बैठे हैं, आँखों में नमी सी है, नाजुक से निगाहों में, नाजुक सा फसाना है, आप आउने गाता सुनकर किसी ने किसी बात पर मुस्करा देती, और कोई बात नहोती तो बद्दो को हलका सा थप पर मार कर कहती हैं, बद्दो, रोना, और फिर आप ही आप मुस्करा देती हैं, तसद्दुक भाई मेरे फुपपा के बेटे थे, उन्हें हमारे घर आये, यही दो माह हुए होंगे, कॉलेज में पढ़ते थे, पहले तो वो बोर्डिंग में रहा करते थे, फिर एक दिन लगी, अपना घर मौजूद है, तो बोर्डिंग में बड़े रहने का मतलब, फिर उन दोनों में बहुत सी बाते हैं, अमा की तो यह आदत है, अगली पिशली तमाम ले बैठती हैं, गर्जिय के नतीज़ा यह हुआ, एक हफते के बाद तसद्दुक भाई बोर्डिंग छ करते, करते भी कैसे, जब कभी वो आपा के सामने जाते तो आपा के दुबटे का पलू, आप ही आप से रख कर नीम घूंगट सा बन जाता, और आपा की भीगी भीगी आँखें जुग जाती, और वो किसी ना किसी काम में शिद्दत से मसरूफ दिखाई देती, अब मुझे ख्याल आता है, कि आपा उनकी बातें गोर से सुना करती थी, गो कहती कुछ ना थी, भाई साहब भी बद्दो से आपा के मतालिक पूछते रहते, लेकिन सिर्फ उसी वक्त, जब वो दुनों अकेले होते, बद्दो, तुम्हारी आपा क्या कर रही है, आपा बद्दो लाप बरवाही से दोहराता, बैठी है, बुलाओं, भाई साब घबरा के कहते, नहीं, नहीं, अच्छा बद्दो, आज तुम्हें ये दिखा है, इस तरफ ये देखो, और जब बद्दो का ध्यान इधर उधर हो जाता, तो वो मध्धम आवाज में कहते, अरे यार, तुम तो मु समझें, और आपा अकसर चलते चलते उनके दर्वाजे पर ठहर जाती, रुक कर उनकी बातें सुना करती, फिर जूले के पास बैठकर आप ही आप मुस्कुरा देती, उस वक्त उसके सर से दुबटा सरक जाता, बालों की लट फिसल कर गाल पर आगिरती, और उसकी भीगी भ चोलों की तरह से जूमती, आपा की होंट यू हिलते, गोया गा रही हो, मगर अलफाज सुना ही ना देते, ऐसे में अगर अम्मा या अबबा बावर्ची खाने आ जाते, तो वो ठिटक कर यू अपना दुबटा, बाल और आखे सम्हालती गोया, किसी बेतकल्फ मेह फिल में कोई बेगाना अगुसा हो, एक दिन मैं आपा और अम्मा बाहर सहन में बैठे वे बातें कर रहे थे, उस वो भाई साब अंदर अपने कमरे में बद्दों से बातें कर रहे थे, मेरा खाल है उन्हें ये नहीं मालूम था कि हम बाहर सहन में बैठे वे उनकी बातें सुन रहे भाई साब बद्दो से कह रहे थे मेरे यार हम तो उस से बेहा करेंगे जो हमसे अंग्रेजी में बातें कर सके किताबें पढ़ सके शत्रंज, कैरम और चुड़िया खेल सके चुड़िया जानते हो वो गोल गोल परो वाला गेंद बले से यूँ डजन डजन और सबसे जरूरी बात ये है कि हमें मज़े तार खाने पका कर खिला सके समझें बद्दो बोला हम तो चाजब आजी से बेहा करेंगे उहां, भाई साब ने कहा बद्दो चीखने लगा मैं जानता हूँ तुम आपा से बेहा करोगे हां उस वक्त अम्मा ने मुस्कुरा कर आपा की तरफ देखा मगर आपा अपने पाओं के अंगूठे का नाखुन तोड़ने में इसकदर मसरूफ थी गोया उसे कुछ खबर ही ना हो अंदर भाई साब कह रहे थे वाँ तुमारी आपा फीरनी पकाती है तो उसमें पूरी तरह शक्कर नहीं डालती बिल्कुल फीकी आख थू बद्दो ने कहा अबबा जो कहते हैं कि फीरनी में कम मीठा होना चाहिए तो वो अपने अबबा के लिए पकाती है ना हमारे लिए थोड़ी मैं कहूँ आपसे बद्दो चीखा बाई साब चलाए ओ पगला ढंडोरा अब लो तुम्हें ढंडोरा पीट कर दिखाएं यह देखो इस तरह डग मग डग मग बद्दो फिर चलाने लगा मैं जानता हूं तुम मेज बजा रहे हो ना हां हां इसी तरह डंडोरा पिटता है ना भाई साब कह रहे थे कुष्टियों में अच्छा बतो तुमने कभी कुष्टि लड़ी है आओ हमर तुम कुष्टि लड़े मैं हुआ अगामा तुम बद्दो पहलवान लो आओ ठेरो ठेरो जब मैं तीन कहूं और इसके साथ ही उन्होंने मध्धम आवाज में कहा अरे यार तुम्हाने दोस्ती तो मुझे बहुत महेंगी पढ़ती है मेरा खाल है कि आपा हंसी ना रोक सके इसलिए उटके बावर्शी खाने चले गए मेरा तो हंसी के मारे दम निकला जा रहा था और अम्मा उन्होंने पूरा दुबटा मुझ मेठ हूस लिया था ताकि आवाज न निकल सके मैं और आपा दोनों अपने कमरे में बैठे वे थे कि भाई साहब आ गए कहने लगे जहीना क्या पढ़ रही हो उनके मुझ से जहीना सुनकर मुझे बड़ी खुश्य होती थी हलागे मुझे अपने नाम से बहतना पूरत थी नूर जहां कैसा पुराना नाम है बोलते ही मुँ में बासी रोटी का मज़ा आने लगता है मैं तो नूर जहां सुनकर यγे महसूस करती थी जैसे किसी तारीख की किताब के बोसीदा वर्ग से कोई बुड़ी अम्मा सौटा टेकती वे आ रहे हो मगर भाई सहाब को नाम बिगाड़ने कर उसे सवारने में कमाल हासिल था उनके मुझे जहीना सुनकर मुझे अपने नाम से कोई शिकायत न रहती और मैं महसुस करती गोया एरान की कोई शहजादी हो आपा को वो सजादा से सजदे कहा करते थे मगर वो तो पुरानी बात थी जब आपा छोटी थी अब तो भाईजान उसे सजदे ना कहते बलकि उसका पूरा नाम तक लेने से घब राते थे खेर मैंने जवाब दिया स्कूल का काम कर रही हूँ पूछने लगे तुमने कोई बर्नाट शॉक की किताब पढ़ी है क्या मैंने का नहीं उन्होंने मेरे और आपा के दरमयान दिवार पर लटकी हुई घड़ी की तरफ देखते वे कहा तुम्हारी आपा ने हार्ट ब्रेक हाउस पढ़ी होगी वो कनक्यों से आपा की तरफ देख रहे थे आपा ने आखे उठाए बगएर ही सर हिला दिया और मद्धम सी आवाज में कहा नहीं और सौइटर बुनने में लगी रही भाईजान बोले क्या बताओं जहीना वो क्या चीज़ है नशा है नशा खालिस शहद तुम उसे जरूर पढ़ो बिलकुल आसान है यानि इम्तिहान के बाद जरूर पढ़ना मेरे पास पढ़ी है मैंने कहा जरूर पढ़ूंगी फिर पोछने लगे मैं कहता हूँ तुम्हारी आपा ने मेट्रिक के बाद पढ़ना क्यों छोड़ दिया मैंने चड़ कर कहा मुझे क्या मालूम आप खुद ही पूछ लीजे हलांके मुझे अच्छी तरह मालूम था क्या आपा ने कॉलेज में जाने से क्यों इंकार किया था कहती थी मेरा तो कॉलेज जाने को जी ही नहीं चाहता वहां लड़कियों को देखकर ऐसा मालूम होता है गोया कोई नुमाईश गाहो दर्सगाह तो मालूमी नहीं होती जैसे मुताले के बहाने मेला लगा हो मुझे आपा की ये बात बहुत बुरी लगी थी मैं जानती थी वो घर में बैट रहने के लिए कॉलेज जाना नहीं चाहती बड़ी आये थी नुकता चीन इसके अलावा जब कभी भाई जान आपा की बात करते तो मैं खामखा चुर जाती आपा तो बात का जवाब तक ना देती और ये आपा आपा कर रहे और फिर आपा की बात मुझ से पूछने का मतलब मैं क्या कोई टेलफॉन थी खुद आपा से पूछ ले थी और आपा बैठी हुई गुमसुम आपा भीगी बिल्ली शाम को अब बाख खाने पर बैठते वे चिला उठे आज फिरनी में इतनी शक्कर क्यों है कंद से होट चिपके जाते है सजादा सजादा बैठी एक लुकमा निगलना भी मुश्किल है आपा की भीगी भीगी आँखे जूम रही थी हलागे जब कभी अबबजान खाफा होते तो आपा का रंग जर्द पढ़ जाता मगर उस वक्त उसकी गाल तमतमा रहे थे कहने लगी शायद जादा पढ़ गई हो ये कहकर वो तो बावर्चे खाने में चली गई और मैं दान पीस रहे थे शायद क्या खूब शायद उदर अबबा बदस्तूर बड़ बड़ा रहे थे चार-पांच दिन से देख रहा हूँ फिरनी में कन बढ़ दिचा रही है सेहन से अम्मा दोड़ी भी आई और आते ही अबबा पर बरस पढ़ी जैसा कि उनकी आदत है आप तो नहाख बिगड़ते हैं आप हलका मीठा पसंद करते हैं तो के बाकी लोग भी कम खाएं अल्ला रखे घर में जवान लड़का है उसका तो ख्याल रखना चाहिए अबा को जान चुडानी मुश्किल हो गई कहने लगे ओ ये बात है मुझे बता दिया हो तो मैं कहता हूँ सजाता कि मा और फिर दोनों खुसर फुसर करने लगे आपा साहरा के घर जाने को तैयार हुई तो मैं बड़ी हैरान हुई आपा साहरा से मिलना तो दरकिनार उससे बात करना तक पसंद नहीं करती थी मैंने ख्याल किया जरूर कोई भेद है इस बात में कभी कबार साहरा दिवार के साथ चारपाई खड़ी करकर उस पर चड़कर हमारी तरफ जहांकती और किसी ना किसी बहाने सिलसला गुफ्तुगू को दराज करने की कोशिश करती तो आपा बड़ी बेदिली से एक दो बातों के बाद उसे टाल देती आप ही आप बोल उटती अभी तो इतना काम पड़ा है और मैं यहां खड़ी हूँ यह कहकर वो बावर्ची खाने जा बैठती खेर उस वक्त तो मैं चुपचाब बैठी रही मगर जब आपा लौट चुकी तो कुछ देर के बाद चुपके से मैं भी साहरा के घर जा पहुची बातों इन बातों में मैंने जिकर छेड़ दिया आज आपा आई थी साहरा ने नाखुन पर पॉलिश लगाते वे कहा हाँ कोई किताब मंगवाने को कह गई है जाने का नाम है उसका हार्ट ब्रेक हाल्स आपा उस किताब को मुझसे छुपा कर दराज में मुकफल रखती थी मुझे क्या मालूम ना था रात को वो बार बार कभी मेरी तरफ और कभी घड़ी की तरफ देखती उसे यू मस्तरिब देखकर मैं एक जूटी अंगड़ाई लेती और फिर किताब बन करके रजाई में यू पढ़ जाती जैसे मुद्द से गहरी नीन में डूप चुकी हूँ जब उसे यकीन हो जाता कि मैं सो चुकी हूँ तो वो दरास खोल कर किताब निकाल लेती और उसे पढ़ना शुरू कर देती आखर मुझ से न रहा गया मैंने रजाई से मुझ निकाल कर पूछी लिया आपा ये हार्ट ब्रिक हाउस का मतलब क्या है दिल तोड़ने वाला घर इसके क्या माईनी हुए आपा पहले तो ठिटक गई फिर वो समभल कर उठी और बैट गई मगर उसने मेरी बात का जवाब ना दिया मैंने उसकी खामोशी से जल कर कहा इस लिहाँस से तो हमारा घर भी हार्ट ब्रेक है कहने लगी मैं क्या जानू मैंने उसे जलाने को कहा हाँ हमारी आपा भला क्या जाने मेरा ख्याल है ये बात उसे जरूर बुरी लगी क्योंकि उसने किताब रख दी और बत्ती बुज़ा कर सो गई एक दिन यूही फिरते फिराते मैं भाईजान के कमरे में जा निकली पहले तो भाईजान इधर उधर की बातें करते रहे फिर पूछने लगे जहीना अच्छा ये तो बताओ क्या तुम्हारी आपा को फुरूर सलात बनाना आता है मैंने कहा मैं क्या जानू जाके आपा से पूछ लीजिए हसके कहने लगे क्या किसी से लड़कर आई हो क्यों मैं लड़ाका हूँ मैंने कहा बोले नहीं अभी तो लड़की हो शायद किसी दिन लड़ाका हो जाओ इस पर मेरी हसी निकल गई वो कहने लगे देखो जहीना मुझे लड़ना बेहत बसल है मैं तो ऐसी लड़की से बया करूँगा जो बाकाइदा सुभा से शाम तक लड़ सके और जरा ना उकताए जाने क्यों मैं शर्मा गए और बात बदलने के खातिर पूछा फ्रूट सलाथ क्या होता है भाईजान बोले बोबी कुछ होता है सफेद सफेद लाल लाल काला काला नीला नीला सा मैं उनकी बात सुनकर बहुत हासी फिर कहने लगे वो मुझे बेहत पसंद है यहां तो जहीना हम फिरनी खा कर उकता गए मेरा ख्याल है ये बात आपाने जरूर सुनी होगी क्योंकि उस शाम को वो बाबर्ची खाने में बैठी नेमत खाना पड़ रही थी उस दिन के बाद रोजाना बिला नागा वो खाने पकाने से फारे होकर फुरूर सलाथ बनाने की मश्प किया करती और हमें से कोई उसके पास चला जाता तो जट फुरूर सलाथ की कष्टी छुपा देती एक रोज आपा को छेड़ने की खातिर मैंने बद्दो से कहा बद्दो भला बूझो तो वो कष्टी जो आपा के पीछे पड़ी उसमें क्या है बद्दो हाथ धो कर आपा के पीछे पड़ गया हत्ता के आपा को वो कष्टी बद्दो को देनी ही पड़े फिर मैंने बद्दो को और भी चमका दिया मैंने का बद्दो जाओ तो भायजान से पूछो इस खाने का नाम क्या है बद्दो भायजान के कमरे की तरफ उठकर जाने लगा तो आपा ने उटकर वो कश्टी उससे छीन ली और मेरी तरफ घूर कर देखा उस रोस आपा ने पहली बार मुझे घूर कर देखा था और उस रात को आपा शाम ही से लेट गई मुझे साफ दिखाई देता था कि वो रजाई में पड़ी रो रही है उस वक मुझे अपनी बात पर बहुत अफसूस हुआ मेरे जी चाहता था कि उटकर आपा के पाओं पर जाओं उसे खूब प्यार करूं मगर मैं वैसे ही चुपचाब बैठी रही और किताब का एक लफ तक न परसे उनी दिनों मेरी खालाजाद बहन साजदा जिसे हम सब प्यार से साज़ो बाजी कहा करते थे मेट्रिक का इम्तिहान देने के लिए हमारे घरा ठहरी साज़ो बाजी के आने पे हमारे घर में भी रॉनक हो गई हमारा घर भी खेकहों से गूंज उठा साहरा और सुरै्या चरपाईयों पर खड़ी होकर बाजी से बातें करते रहती बदो छाजो बाजी छाजो बाजी चिखता फिरता और कहता हम तो छाजो बाजी से बाह करेंगे बाजी कहती शरकल तो देखा उतनी पहले मूँ धुआओ फिर वो भाई साहब की तरफ यू गर्दर मोर्थी की काली-काली आँखों के गोशे मुस्कुराने लगते और वो पंचमतान में कहती है ना भाईजान क्यों जी बाजी के आने पर आपा का बैठना बिल्कुल बैठ रहना ही रह गया बद्दो ने भाईजान से खेलना छोड़ दिया वो बाजी के गिर्द अवाफ करता रहता और बाजी भाईजान से कभी शत्रंज, कभी कैरम खेलती बाजी कहती भाईजान एक बोड लगेगा या भाईजान बाजी की मौजूदगी में बद्दो से कहते क्यों मिया बद्दो कोई है जो हम से शत्रण्ज में पिटना चाहता हो बाजी बोल उठती आपा से पूछिए भाईजान कहते और तुम बाजी जूट मुट की सोच में पढ़ जाती चेहरे पर संजीत की पैदा कर लेती भवे सिम्टा लेती और तेवरी चढ़ा कर खड़ी रहती फिर कहती उच से तो आप पैट जाएंगे भाईजान खिल खिल आकर हस बढ़ते और कहते कल जो पेटी थी भूल गई क्या जवाब में वो कहती मैंने कहा चलो भाईजान का लिहास कर दो बढ़ना दुनिया क्या कहेगी मुझ से हार गए और फिर यू हसती जैसे खुंगरू बज रहे हैं रात को भाईजान बाबर्ची खाने में ही खाना खाने बैट गए आपा चुपचाप चूले के सामने बैठी थी बद्दु छाजो बाजी इच्छा जो बाजी कहता हुआ बाजी के दुबटे का पलू पकड़े उसके आसपास घूम रहा था बाजी भाईजान को छेर रही थी कहती थी भाईजान तो सरफ साड़े छे फुल के खाते इसके इलाबा फिरनी की प्लेट मिल जाए तो कते ही मुझाइका नहीं करें भी क्या ना खाएं तो मुमानी नाराज हो जाएं उन्हें जो खुश रखना हुआ है ना भाईजान हम सब इस बात पर खुब हसे फिर बाजी इदर उदर टहलने लगी और आपा के पीछे जाके खड़ी हो गई आपा के पीछे फ्रूट सलाथ की कश्टी पड़ी थी बाजी ने ढखना सरका के देखा और कश्टी को उठा लिया पेश्टर इसके के आपा कुछ कह सके बाजी वो कश्टी भाईजान के तरफ ले आई लीजे भाईजान उसने आँखों में हसते वे कहा आप भी क्या कहेंगे कि साजबाजी ने कभी कुछ खिलाया ही नहीं भाईजान ने दो तीन चमचे मूमे ठूस कर कहा खुदा की कसम बहुत अच्छा बना है किसने बनाया है झाल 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 में हैरान हुई ये बात क्या है मगर आपा चुपचाब बावर्चे खाने में बैठी थी जैसे कुछ हुआ ही नहो उसके पीछे फ्रूट सलाथ की कश्टी खाली पड़ी थी अलबता आपा के होन भेचे वे थे भाई तसदुक और बाजी की शादी के दो साल बाद हमें उनके घर जाने करते हैं अब बाजी वो बाजी ना थी उसके वो कह कहे भी न थे उसका रंग जर्थ था और माते पर शिकन चड़ी थी भाई सहाब भी चुप चुप रहते थे एक शाम अम्मा के हिलावा हम सब बावर्ची खाने में बैठे थे भाई कहने लगे बद्दो साजो बाजी से बयाख करोगे बद्दो ने कहा हम बयाख करेंगे ही नहीं मैंने पूछा भाई जान याद है जब बद्दो कहा करता था हम तो चाजो बाजी से बयाख करेंगे अम्मा ने पूछा था आपा से क्यों नहीं तो कहने लगा बताओं आपा कैसी है, फिर चूले में जले वे उपले की तरफ इशारा करके कहने लगा ऐसी, और चाजो भाजी, मैंने बद्दो की तरफ बजली के रोशन बल्प की तरफ उंगली उठा के कहा था, ऐसी. एन उसी वक्त बजली बुच गई और कमरे में अंगारों की रोशनी के सिवा अंधेरा चागया, हाँ, याद है, भाज़ान ने कहा, फिर जब बाजी किसी काम से बाहर चली गई तो भाजी कहने लगे, नजाने अब बजली को क्या हो गया है, जलती बुचती ही रहती है, आपा चुपचाप चूले में दबी राह की चिंगारियों को कुरेद रही थी, भाज़ान ने मख्मूम सी आवाज में कहा, फुफ, कितनी सर्दी है, फिर उटकर आपा के करीब चूले के सामने जा बैठे, और उन सुलकते वे उपलों से हाथ सेखने लगे, बुले मुमानी सच कहती थी, इन जलेवे उपलों में आग दबी होती है, उपर से दिखाई नहीं देती, क्यूं सचते, आपा परे से रखने लगे, तो चंद सी आवाज आई, जैसे किसी दबी वी चिंगारी पर पानी की बूनने पड़ी है, भायजान मननत भरी आवाज में कह रहे थे, अब तो इस चिंगारी को ना बुझाओ सचते, देखो तो कितनी थंड है, क्यों प्यूशारी कोशारी है, हुआ हुआ है